नमस्कार दोस्तों, जय श्री कृष्ण। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ खुश होंगे, सुखी होंगे, संपन्न होंगे। दोस्तों, हर व्यक्ति का सपना होता है कि उसका अपना घर हो, घर का घर हो, खुद का घर हो। आज मैं आपको यही उपाय बताने के लिए जा रही हूँ कि आप वो कौन से उपाय करें जिससे आपका जल्दी से जल्दी अपना खुद का घर हो जाए, घर का घर बस जाए। तो दोस्तों, जो नए नए व्यूवर्स आ रहे हैं मेरी चैनल पर, मेरी वीडियो की पहली पहली बार विजिट ले रहे हैं, प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब अवश्य ही करें दोस्तों। यदि आपको जानकारी अच्छी लगती है तो लाइक भी करें और शेयर भी करें। दोस्तों, ये मेरी दूसरी चैनल है Veena Bhadoriya चैनल, तो प्लीज़ इसको आप सब्सक्राइब करें और unknown world by Veena Bhadoriya channel की तरह ही आप इसे बड़ी चैनल बनाएं, ठीक है। चलिए दोस्तों, आज हम बात करते हैं कैसे वो कौन से उपाय आप करें जिससे आपका खुद का अपना घर हो जाए। जो उपाय मैं आपको बताने के लिए जा रही हूँ, इन उपायों को आप करके देखें, बहुत जल्दी बहुत जल्दी दोस्तों आपका खुद का अपना घर हो जाएगा। तो दोस्तों, सबसे पहला उपाय, सबसे पहला उपाय, आपने जहाँ पर भी घर देखा हो, मकान देखा हो, आप वहाँ पर जाएं, वहाँ की थोड़ी सी मिट्टी ले लें। उस मिट्टी को आप कांच की शीशी के अंदर भर लें, ठीक है। भरने के बाद आप उस मिट्टी में थोड़ा सा कपूर डाल दें और गंगा जल डाल दें। डालने के बाद उस मिट्टी को आप अपने पूजा स्थान में रख दें। पाँच दिनों तक आप रोज एक माला का जाप करें इस मंत्र के द्वारा। मंत्र है ओम ऐं ह्रीं क्लीं चामुंडाय विच्चे। एवरीडे आपको एक माला का जाप करना है। पाँच दिनों तक इस जाप को करने के बाद इस मिट्टी को, थोड़ी सी मिट्टी आप पूजा स्थान में रख दें जिसकी दिया बत्ती होती रहे। बाकी की मिट्टी आपको बहते हुए जल में विसर्जित कर देना है। बहुत ही साधारण उपाय है दोस्तों, और ये उपाय यदि आप नवरात्रि के दिनों में करते हैं तो ये कांच की शीशी आपको वहाँ रखना है जहाँ आपने जवारे लगाए हुए हों। पाँच दिनों की पूजा के बाद आपको जो जवारे आपने लगाए हैं वो जवारे आपको बहते हुए पानी में शिरा देना है और इस मिट्टी को अपने पास रख लेना है। बाकी दिनों में यदि आप इस क्रिया को करते हैं तो बिल्कुल वैसे करें जैसे अभी-अभी मैंने आपको बताया है, ठीक है। दूसरा उपाय दोस्तों, आपको मिट्टी के बर्तन में, कोई भी मिट्टी का आप बर्तन ले लें और उसमें आपको बूंदी बूंदी के लड्डू रख लेने हैं और मंगलवार के दिन आपको हनुमान जी के मंदिर में जाकर के इन लड्डुओं का भोग लगाना है हनुमान जी के सामने। ठीक है? मतलब कि उपाय आपको करना है मंगलवार के दिन। फिर से सुन ले, मिट्टी के किसी भी बर्तन में आपको बूंदी के लाडू भर करके ले जाना है हनुमान जी के मंदिर में। वहाँ जाकर के आपको इन लड्डुओं का भोग लगा देना है और हनुमान जी से आपको प्रार्थना करनी है उस मकान के बारे में जो मकान आपने पसंद किया है लेने के लिए कि मुझे ये वाला मकान लेना है। यदि कोई मकान आपके टारगेट में नहीं हो तो आप सीधे भी प्रार्थना कर सकते हैं कि ये मैं प्रसाद इसलिए आपको अर्पित कर रहा हूँ कि मेरा अपना खुद का घर का घर हो जाए। इसके बाद ये सारे ही लड्डू उठा करके आपको किसी गरीब बच्चे को दान में दे देना है। क्या करना है? इस लड्डू का प्रसाद आपको नहीं लेना है, किसी गरीब बच्चे को दान में दे देना है। और हनुमान जी के मंदिर में आपको लाल कलर की ध्वजा चढ़ा देनी है, जिससे आपका काम बहुत ही जल्दी हो जाएगा। तीसरा उपाय दोस्तों, आपको नीम की लकड़ी का घर बनाना है। नीम की लकड़ी का आपको घर बनाना है और ये घर आपको किसी गरीब बच्चे को दान में दे देना है। ये क्रिया करना है आपको शनिवार के दिन। क्या करना है? नीम की लकड़ी का आपको घर बनाना है, जो घर आपको किसी गरीब बच्चे को दान में दे देना है। चौथा उपाय दोस्तों, आपको एक लाल कपड़े में छह चुटकी कुमकुम रखना है, छह लौंग रखनी है, नौ बिंदियाँ रखनी है, नौ मुट्ठी सौंफ रखनी है और छह कौड़ी रखनी है। इन सारी चीज़ों को आप, सारी चीज़ों से आपको एक पोटली बना लेनी है। यदि कोई ज़मीन या मकान आपने पसंद कर लिया है तो वहाँ की छः चुटकी मिट्टी आप इस पोटली के अंदर डाल दें और बहते हुए जल के पास पहुँच जाएँ। वहाँ खड़े होकर के आप प्रार्थना करें कि ये मकान, ये या ज़मीन मेरे नाम पर हो जाए, मैं इसे खरीद सकूँ। ये प्रार्थना कहते हुए आपको ये चीज़ें बहते हुए पानी में बहा देना है। अगला उपाय दोस्तों, आपको एक मिट्टी की हांडी में दूध, दही, घी, शक्कर, मिश्री, कपूर, शहद, ये सारी ही चीज़ें डाल देनी है। क्या करना है? आपको लेनी है एक मिट्टी की हांडी और उसमें आपको दूध, घी, दही, शक्कर, मिश्री, कपूर, शहद, ये सारी चीज़ें डाल देनी है और इसको आपको पूजा स्थान में रखना है और आपको जो मंत्र बोलना है, ओम ऐं ह्रीं क्लीं चामुंडाय विच्चे, पाँच माला आपको करनी है। ये उपाय भी आपको करना है मंगलवार के दिन। पाँच माला करने के बाद आप इस हांडी को उठा करके ले जाएँ और बहते हुए पानी में विसर्जित कर दें और वहीं खड़े होकर के आपको प्रार्थना करनी है कि आप, आपका खुद का मकान हो जाए या ज़मीन जो आपने पसंद की हो वो आपके नाम हो। आप बहुत जल्दी इन इन मकान को या फिर ये जो ज़मीन आपने पसंद की है उसे आप ले सकें। ये उपाय बहुत ही साधारण है दोस्तों, और मैं आपको बता दूं कि आपको सारे उपाय करने की कोई आवश्यकता नहीं है। आप इसमें से एक या दो उपाय करें, काफ़ी होगा। उपाय करने के बाद दोस्तों महीने के अंदर अंदर ही आप देखेंगे कि आपके मकान लेने के या ज़मीन खरीदने के प्रबल योग बनने शुरू हो जाएंगे और बहुत आसानी से आप अपना घर का घर ले पाएंगे। आपने जो ज़मीन लेनी है वो ज़मीन भी आप ले पाएंगे। ठीक है, तो करते रहें दोस्तों, खुश रहें। ये सब कुछ करने में, समझने में कहीं कोई तकलीफ पड़ती है तो कमेंट बॉक्स में लिख करके पूछे अवश्य। करते रहें, खुश रहें। जय श्री कृष्ण।